Hello friends, welcome to crazy GkTrick. मैं गौरव एक बार फिर आप सभी के सामने। दोस्तों आज हम बात करेंगे डायरेक्शन के पार्ट टू पर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमने पहले पार्ट में जो है डायरेक्शन के बेसिक फंडे समझे थे। अब हम डायरेक्शन के पार्ट टू पर आ चुके हैं, जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। अभिनव ने अपने घर से भागना प्रारंभ किया। वह पहले 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर भागा, फिर वह उत्तर की ओर मुड़ा तथा उसी दिशा में 16 किलोमीटर भागा। अभिनव अपने घर से कितनी दूरी तथा किस दिशा में है? फ्रेंड्स ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन भी दिल्ली SI 2017 में पूछा गया है। आइए इसे बनाते हैं। तो देखिए 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर भागा, तो यहाँ पर बना देंगे 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर भागा, मान लेते हैं ये 12 किलोमीटर है। आगे देखते हैं, फिर वह उत्तर की ओर मुड़ा तथा उसी दिशा में 16 किलोमीटर भागा। अब देखिए फ्रेंड्स, नॉर्थ कहाँ पर है? ऊपर की ओर, ठीक है। तो यहाँ से नॉर्थ मतलब ऊपर की ओर चला और कितना चला? 16 किलोमीटर। तो यहाँ से यह हो गया 16 किलोमीटर। अभिनव अपने घर से कितनी दूरी तथा किस दिशा में है? अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से भागना स्टार्ट किया था और यहाँ पर पहुंच गया। यहाँ पर यह बन जाएगा 90 डिग्री, क्योंकि एक राइट या लेफ्ट टर्न दोस्तों कितने डिग्री का होता है? 90 डिग्री का। हमें यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी जो है निकालना है और बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट से जो लास्ट पॉइंट है वह किस दिशा में है। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए अब देखिए इसे सॉल्व कैसे करेंगे। 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी? कर्ण। आइए इसे नाम दे देते हैं, इसे दे देते हैं ओ, इसे देते हैं ए, इसे देते हैं बी। तो ओ बी का वर्ग मतलब कर्ण का वर्ग बराबर लंब, देखिए लंब कितना है हमारे पास में? 16 का वर्ग प्लस आधार कितना है? 12 का वर्ग। क्लियर है? चलिए ओ बी का वर्ग 16 का वर्ग दोस्तों कितना हो गया? दो सौ छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स, और 12 का वर्ग कितना हो गया दोस्तों? 144। दोनों को ऐड कर दीजिए, यहाँ से स्क्वायर हटा दीजिए, इधर रूट लगा दीजिए, कितना जाएगा? Under root four hundred. Under root four hundred मतलब दोस्तों कितनी आ गई वैल्यू? 20 किलोमीटर। तो ओ से लेके बी तक की जो दूरी है वह कितनी है? 20 किलोमीटर है। और बिंदु बी जो है वह यदि ओ के कंपैरिजन में हम देखें तो कौन सी दो दिशाओं के बीच में है? नॉर्थ और वेस्ट के मध्य में, मतलब नॉर्थ वेस्ट। क्लियर है? तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या होगा? 20 kilometre north west. Option D is correct answer. Clear है? चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। सरिता एक बिंदु डी से उत्तर की ओर 50 मीटर चली। देखिए यहां पर बना लेते हैं बिंदु डी। सरिता बिंदु डी से 50 मीटर कहां चली दोस्तों? उत्तर की ओर। तो इसे बना लिया 50 मीटर। आगे बढ़ते हैं, फिर यहां से दाएं मुड़ने के बाद 50 मीटर और चली। तो देखिए यहां से राइट टर्न लेगी और 50 और चलेगी, तो यहां पर भी कितना हो गया ये 50 मीटर। वह पुनः दाएं मुड़ी तथा 70 मीटर चली। अब देखिए यहां से राइट टर्न लेकर कितना चली दोस्तों? 70 मीटर। अब देखिए 70 चली है तो इसको 50 से थोड़ा सा बड़ा बनाना होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अंततः दाएं ओर मुड़ी तथा 50 मीटर और चली। तो यहां से देखिए फ्रेंड्स राइट टर्न लिया और कितना चला? 50 मीटर चली। ठीक है, तो 50 मीटर और चली। क्या पूछा है?
डी वह बिंदु से किस दिशा तथा कितनी दूरी पर है। अब जो बिंदु डी है, हमसे पूछा है बिंदु डी जो है वह इस पॉइंट से कितनी दूरी पर है और कौन सी दिशा में है। तो देखिए दिशा तो हमें यहाँ से बिल्कुल क्लियर मालूम पड़ रही है। यदि यहाँ पर प्लस बनाते हैं तो देखिए ये 50 है और ये 50 है, मतलब ये दोनों कैसे रहेंगे, एक दूसरे के आमने सामने। तो यहाँ से देखेंगे तो कौन सी डायरेक्शन है, नॉर्थ। ठीक है, तो नॉर्थ हमारा डायरेक्शन का आंसर तो आ चुका। अब देखिए डिस्टेंस कितनी है, तो आइए डिस्टेंस निकाल लेते हैं। देखिए ये 50 है और ये भी 50 है, तो इतना इतना यदि 70 होगा तो यदि यहाँ से मैं इतना एरिया यदि मिला दूँ तो ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, पूरा टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक का 70 मीटर हो जाएगा। बोलिए सही है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स उस 70 में से यहाँ तक का हिस्सा कितना है, 50 मीटर। तो बिंदु यहाँ से लास्ट पॉइंट से, इसको मान लेते हैं last point L P, last point से यहाँ पर बिंदु डी जो है वह कितनी दूरी पर होगा, केवल 20 मीटर की दूरी पर होगा। क्लियर है कि नहीं फ्रेंड्स, सभी को समझ में आ रहा है? तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या होगा, 20 मीटर और नॉर्थ। अब देख लीजिए ये आंसर कहाँ पर लिखा हुआ है, 20 मीटर नॉर्थ, पहले ऑप्शन में लिखा हुआ है 20 मीटर उत्तर में। ठीक है, option A is correct answer. समझ में आ रहा है फ्रेंड्स? चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृतिका दक्षिण की ओर 40 मीटर चलती है। आइए यहाँ से इसको बनाना स्टार्ट कर देते हैं। कृतिका दक्षिण की ओर कितना चली दोस्तों, 40 मीटर। आइए बनाते हैं। देखिए यहाँ से मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट हमारा, ये स्टार्टिंग पॉइंट एस पी, यहाँ से कितना चले दोस्तों, 40। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको लिख देते हैं 40 मीटर। फिर वह अपने दाएं ओर मुड़कर 30 मीटर चलती है, यहाँ से राइट टर्न लेती है और कितना चलती है, 30 मीटर चलती है। इसको मान लेते हैं 30 मीटर। आगे बढ़ते हैं, फिर वह अपने बाएं मुड़कर 50 मीटर चलती है। अब यहाँ से लेफ्ट टर्न लेती है और कितना चलती है, 50 मीटर। तो ये कितना हो गया, 50 मीटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वह पुनः अपने बाएं ओर मुड़कर 30 मीटर चलती है। तो देखिए यहाँ से लेफ्ट टर्न लेगी, 30 चलेगी तो यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है, ये भी कितना हो जाएगा, 30 मीटर। आगे बढ़ते हैं, वह अपने आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है और मीटर में बताना है। देखिए यहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया था और यहाँ तक आ चुकी है। तो फ्रेंड्स हमें डिस्टेंस कौन सी निकालना है, यहाँ से लेके और यहाँ तक की डिस्टेंस हमें निकालना है, मतलब ये वाली जो दूरी है हमें उसे निकालना है। सिंपल है बिल्कुल। देखिए ये 40 हो गया, ये 30 हो गया और ये 30 हो गया। देखिए यदि ये 30 है और ये 30 है तो इतना इतना हिस्सा यदि 50 मीटर है तो इतना इतना हिस्सा भी दोस्तों कितना होगा, 50 मीटर। बोलिए क्लियर है? ठीक है ना। यदि ये 30 है और इतना इतना 30 है तो इतना वाला हिस्सा यदि 50 है तो यह सामने वाला जो डॉटेड हिस्सा है वह भी कितना होगा दोस्तों, 50 मीटर का होगा। परंतु हमसे 50 मीटर आंसर आएगा क्या? नहीं, क्योंकि हमसे क्या पूछा है, स्टार्टिंग पॉइंट, यहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया, मतलब यहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया और लास्ट में यहाँ यहाँ पर रुक गई वह, तो लास्ट पॉइंट ये हो गया। तो इतनी पूरी दूरी कितनी है, देखिए ये 50 हो गया और ये 40 हो गया, दोनों को ऐड कर दीजिए, कितना जाएगा, 90 मीटर। तो स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट का डिस्टेंस कितना आ रहा है दोस्तों, 90 मीटर। क्लियर है? तो option D is correct answer. मतलब फ्रेंड्स एक बार यदि आपका डायग्राम बन गया तो उसके बाद में आंसर निकालना बिल्कुल ही सिंपल होता है। बस आप लोग याद ये रखिएगा, जहां पर 40 मीटर बोला है उसको 40 मीटर के हिसाब से बनाइए, जहां पर 30 बोला है उसको 30 के हिसाब से बनाइए, जहां पर 50 बोला है उसको 50 के हिसाब से बनाइए। क्लियर है? डायग्राम सही बनेगा तो आंसर जल्दी आएगा। आगे बढ़ते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, P और Q एक ही बिंदु से साइकिल चलाना शुरू करते हैं। देखिए P और Q जो है वो एक ही बिंदु से साइकिल चलाना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। P उत्तर की ओर 18 किलोमीटर साइकिल चलाता है। आइए इसे बनाते हैं ये वाले पॉइंट को। P जो है वह उत्तर की ओर 18 किलोमीटर साइकिल चलाता है। देखिए यहां से मान लीजिए दोनों ने स्टार्ट किया चलना, P जो है 18 किलोमीटर उत्तर की ओर साइकिल चलाता है, तो ये हमने मान लिया 18 किलोमीटर। यहां पर आ गया P। आगे बढ़ते हैं, फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ जाता है और 3 किलोमीटर साइकिल चलाता है। यहां से उसने राइट टर्न लिया और कितना चला दोस्तों, 3 किलोमीटर। तो इसको मान लेते हैं ये 3 किलोमीटर है, ठीक है। तो यहां पर देखिए कौन आ गया, P आ गया। आगे बात किसकी करिए, देखिए दोस्तों Q की। तो यहां से पढ़ते हैं Q से। Q पूर्व की ओर 9 किलोमीटर साइकिल चलाता है। अब देखिए दोनों ने चलना यहां से स्टार्ट किया था, तो अब यहां से Q चलेगा 9 किलोमीटर, तो यहां से ये हो गया 9 किलोमीटर, कितना, पूर्व की ओर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर वह उत्तर की ओर मुड़ जाता है तथा उत्तर की ओर 10 किलोमीटर तक साइकिल चलाता है, ठीक है। 10 किलोमीटर तक साइकिल चलाता है, तो देखिए यहां से लेके यहां तक का एरिया कितना हो जाएगा, 10 किलोमीटर हो जाएगा, मान लेते हैं। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर वह बाएं ओर मुड़ जाता है तथा 6 किलोमीटर साइकिल चलाता है। अब देखिए यहां से लेफ्ट टर्न लिया और कितना चलाता है, 6 किलोमीटर, तो ये हो गया दोस्तों 6 किलोमीटर। P की स्थिति से अब Q कहां पर है, P की स्थिति से अब जो Q है वो कहां पर है। देखिए Q यहां पर आकर रुक गया, तो Q यहां पर है, P यहां पर है। हमसे क्वेश्चन पूछा है कि P की स्थिति के अनुसार अब Q कहां पर है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें बताना है P से जो Q है वो कितनी दूरी पर है। तो देखिए यदि नीचे वाला हिस्सा देखें तो ये कितना है दोस्तों, 9 किलोमीटर है टोटल, और ऊपर भी दोस्तों देखिए कितना हो रहा है, 9 किलोमीटर। कैसे, देखिए 3 यहाँ पर चल दिया और 6 यहाँ पर आ गया, तो 3 और 6 यदि टोटल मिला दे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, 9 किलोमीटर। मतलब ये वाली जो डिस्टेंस है ये कैसी आ रही है, दोनों की सेम आ रही है। अब यदि सेम आ रही है तो देखिए अब इसको निकाल लेते हैं। यदि ये यहाँ से लेके यहाँ तक का, यदि इस पॉइंट को नाम देते हैं ए, इस पॉइंट का नाम देते हैं बी, ए से लेके बी तक की दूरी जो है दोस्तों 18 है। तो यहाँ से देखिए यदि मान लेते हैं कि ये लाइन को हम आगे खसकाते हैं, यहाँ पर कोई पॉइंट हो जाएगा सी और ये कोई पॉइंट हो जाएगा डी। तो यहाँ से लेके सी से लेके डी तक की दूरी कितनी होगी दोस्तों, 8 किलोमीटर। क्यों? क्योंकि देखिए 10 तो पहले ही चल चुका था, तो बचा हुआ कितना, 8 किलोमीटर। क्योंकि ये 18 है तो ये भी कितना होगा, 18, ठीक है, क्योंकि ये वाला पूरा हिस्सा कैसा है, बराबर। तो मतलब क्या बन रहा है दोस्तों, ये आयत बन रहा है एक तरह से देखा जाए तो। क्लियर है, 18 यहाँ पर है, 18 यहाँ पर है, उसी प्रकार से 9 ऊपर है और 9 नीचे है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यदि ये 8 किलोमीटर इतना इतना हिस्सा है तो P से लेके Q तक की दूरी भी कितनी होगी दोस्तों, सेम, मतलब 8 किलोमीटर। तो P से देखिए तो Q कहाँ पर है, 8 किलोमीटर और दक्षिण में है। तो option A is correct answer, 8 kilometre और दक्षिण की ओर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
एक्स और वाई एक ही बिंदु से शुरुआत करते हैं, एक्स पश्चिम की ओर सत्रह मीटर चलता है। अब देखिए बनाते हैं, एक्स जो है वो पश्चिम की ओर कितना चल रहा है, सत्रह मीटर, और एक ही बिंदु से स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए मान लेते हैं यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं ये लोग, एक्स जो है वह सत्रह मीटर, ये मान लेते हैं कितना हो गया दोस्तों, सत्रह मीटर। सत्रह मीटर किधर चला दोस्तों, पश्चिम की ओर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर वह अपने दाहिने ओर मुड़ जाता है तथा तेरह मीटर चलता है। यहाँ से राइट टर्न लेता है और कितना चलता है, तेरह मीटर। तो इसको मान लेते हैं ये कितना है, तेरह मीटर है। ये किसकी बात चल रही है दोस्तों, एक्स की। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसी समय वाई उत्तर की ओर नौ मीटर चलता है। अब देखिए यहाँ पर एक्स आ चुका है, बात चल रही है अब वाई की, तो बनाते हैं, यहाँ से स्टार्ट करना है। वाई जो है उत्तर की ओर कितना चला दोस्तों, नौ, तो यहाँ पर मान लेते हैं ये कितना है, नौ मीटर। आगे बढ़ते हैं, फिर वह पूर्व की ओर मुड़ जाता है और सात मीटर चलता है। यहाँ से राइट हैंड साइड टर्न लिया, मतलब पूर्व की ओर मुड़ गया और कितना चला, सात मीटर चल गया। आगे बढ़ते हैं, फिर अपनी बाईं ओर मुड़ जाता है तथा चार मीटर चलता है। यहाँ से लेफ्ट टर्न लेता है और कितना चलता है, चार, तो ये कितना हो गया, चार मीटर। क्लियर है। आगे देखिए, एक्स की स्थिति से अब वाई कहाँ पर है, तो देखिए वाई यहाँ पर आ गया, एक्स यहाँ पर आ गया। अब हमें निकालना है कि एक्स की स्थिति से मतलब एक्स की कंडीशन से वाई कहाँ पर है, मतलब कितनी दूरी पर है और कौन सी दिशा में। तो देखिए यहाँ पर मैंने पॉइंट को नाम देते हैं ओ ए बी, इसको देते हैं सी डी और ई, ठीक है। चलिए ये पर्सन एक्स है, ये पर्सन वाई है। अब देखिए ए से लेके यदि बी की दूरी देखें दोस्तों हम तो कितनी है, तेरह मीटर है। ए से लेके बी तक की दूरी कितनी है दोस्तों, तेरह मीटर। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो यदि ओ से लेके सी तक की दूरी नौ है तो इतनी इतनी दूरी भी कितनी होगी दोस्तों, नौ मीटर की हो जाएगी कि नहीं, बोलिए। क्लियर है, ठीक है। इसको यहाँ से इतना मिला देते हैं, ये भी कितना हो जाएगा, सात मीटर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये दोनों कैसे हो गए, सेम, तेरह मीटर ये ए से लेके बी तक की दूरी हो गई, और यदि ई से लेके इस पॉइंट को नाम दे देते हैं एफ, यदि ई से एफ को देखें तो ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, तेरह हो जाएगा टोटल, कितना हो जाएगा, तेरह मीटर। तो ये भी तेरह मीटर है, ये भी तेरह मीटर है, मतलब एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये सत्रह है और यहाँ पर ये कितना है, सात मीटर टोटल। लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा, तो सबको ऐड कर देंगे तो सत्रह और सात कितना हो जाएगा दोस्तों, चौबीस मीटर, क्योंकि आयत के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। क्लियर है फ्रेंड्स। तो ये कुछ इस प्रकार से बेसिक डायग्राम इसका बनेगा कि यहाँ पर तेरह मीटर है, यहाँ पर तेरह मीटर है और ऊपर नीचे की साइड कितनी कितनी है दोस्तों, चौबीस चौबीस मीटर की है। क्लियर है। तो हमारा आंसर क्या होगा, चौबीस मीटर और पूर्व की ओर। Option D is correct answer. क्योंकि हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या है कि x की स्थिति से अब y कहाँ पर है, तो y कहाँ पर है दोस्तों, पूर्व में। तो ध्यान रखिएगा, डायरेक्शन लगाते समय ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन हमें पश्चिम भी दिया था, पर हमें पश्चिम नहीं लगाना है क्योंकि x की स्थिति से y कहाँ पर है, पूर्व में। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
देखिए फ्रेंड्स, एक विमान पश्चिम की ओर 100 मीटर उड़ता है। आइए बनाते हैं इसे। विमान जो है पश्चिम की ओर कितना उड़ रहा है? 100 किलोमीटर। यहाँ पर लिख लेते हैं 100 किलोमीटर। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। फिर वह दक्षिण की ओर मुड़ जाता है और 150 किलोमीटर उड़ता है। देखिए यहाँ से दक्षिण की ओर मुड़ा और कितना चला? 150। तो यहाँ पर लिख देते हैं 150 किलोमीटर। फिर यह पश्चिम की ओर मुड़ जाता है और 300 किलोमीटर उड़ता है। अब देखिए पश्चिम की ओर मुड़ रहा है, कितना चल रहा है? 300 किलोमीटर। यहाँ पर इसको कर देते हैं डबल, तो ये कितना हो गया दोस्तों? 300 किलोमीटर उड़ गया। आगे बढ़ते हैं। फिर यह अपनी दाईं ओर मुड़ जाता है तथा 150 किलोमीटर उड़ता है। यहाँ से राइट टर्न लेता है और कितना चलता है? 150 किलोमीटर। तो ये 150, तो इतना इतना भी कितना हो जाएगा? 150 किलोमीटर। क्या पूछा है? वह अपने प्रारंभिक स्थिति से अब कहाँ पर है? ठीक है, तो कहाँ है? देखिए यहाँ से चलना उसने स्टार्ट किया था और यहाँ तक आ चुका है, तो ये पूरी डिस्टेंस हमें निकालना है, ये वाली। आइए निकाल लेते हैं, बिल्कुल सिंपल है। देखिए फ्रेंड्स, यदि ये 150 किलोमीटर है तो ये सामने वाला भी कैसा है? 150 किलोमीटर है, मतलब ये दोनों एक दूसरे कैसे हैं दोस्तों? आमने सामने। क्लियर है? अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे यदि 300 किलोमीटर है तो ये वाली दूरी भी कितनी हो जाएगी दोस्तों? 300 किलोमीटर की हो जाएगी कि नहीं? बोलिए क्लियर है? ये 300 यहाँ तक हो गया, परंतु यहाँ से चलना स्टार्ट किया था उसने, ठीक है, मतलब ये वाले पॉइंट से स्टार्टिंग पॉइंट उसका यहाँ पर है और लास्ट पॉइंट यहाँ पर है, तो इतना इतना 300 हो गया, तो ऊपर का भी हिस्सा 300 हो गया, परंतु यहाँ पर कितना और बचा है? 100 किलोमीटर और ऐड करना बचा हुआ है। तो 300 और 100 कितना हो जाएगा दोस्तों? 400 किलोमीटर। ठीक है, 400 किलोमीटर, लेकिन कहाँ पर है? पश्चिम की ओर। स्टार्टिंग पॉइंट की तुलना में लास्ट पॉइंट कहाँ पर है दोस्तों? वेस्ट में। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, 400 किलोमीटर पश्चिम की ओर। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स, एक पेपर वाला लड़का पूर्व की ओर 10 किलोमीटर साइकिल चलाता है। आइए यहाँ पर बनाते हैं, 10 किलोमीटर कहाँ चला रहा है दोस्तों? पूर्व की ओर साइकिल चला रहा है, तो ये 10 किलोमीटर मान लेते हैं और पूर्व की ओर साइकिल चलाई। फिर दक्षिण की ओर मुड़ जाता है तथा 3 किलोमीटर साइकिल चलाता है। यहाँ से दक्षिण की ओर मुड़ा और कितनी चलाई दोस्तों साइकिल? 3 किलोमीटर। फिर पश्चिम की ओर मुड़ जाता है तथा 6 किलोमीटर साइकिल चलाता है। यहाँ से पश्चिम की ओर मुड़ा और कितनी चलाई दोस्तों? 6 किलोमीटर साइकिल चलाई। फिर वह अपने दाएं ओर मुड़ जाता है और 3 किलोमीटर साइकिल चलाता है। यहाँ से राइट टर्न लिया और कितना चलाया दोस्तों? 3 किलोमीटर साइकिल चलाया। तो ये 3 किलोमीटर यहाँ तक पहुंच गया। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन क्या पूछा है आइए देख लेते हैं। वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से अब कहाँ पर है? देखिए स्टार्ट यहाँ से किया था उसने, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर हो गया और यहाँ पर आकर वो खत्म हो गया, मतलब रुक गया, तो लास्ट पॉइंट उसका यहाँ पर हो गया। तो स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट का डिस्टेंस बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। पूरा इतना इतना हिस्सा दोस्तों कितना है? 10, उसमें से यदि ये वाला हिस्सा देखें तो कितना है? 6 किलोमीटर का, तो बचा हुआ दोस्तों हिस्सा कितना हो जाएगा दोस्तों?
चार किलोमीटर का, बिल्कुल सिंपल। तो स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट का डिस्टेंस कितना आ रहा है दोस्तों? चार किलोमीटर। क्लियर है कि नहीं फ्रेंड्स सभी को? क्योंकि देखिए ये वाली दूरी जो है वो और ये वाली दूरी जो है वो दोनों कैसी है? सेम है, ठीक है। तो तीन और तीन ये पूरी सेम हो गई, तो ये इतना इतना छः, तो ऊपर का हिस्सा कितना हो जाएगा दोस्तों? छः, तो बचा हुआ हिस्सा दोस्तों कितना हो जाएगा? चार। तो स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट का डिस्टेंस कितना होगा दोस्तों? चार किलोमीटर। और लास्ट पॉइंट कहाँ पर है? पूर्व में, तो चार किलोमीटर पूर्व की ओर। Option C is correct answer. मतलब एक बार यदि आपका डायग्राम सही बन गया तो उसके बाद में आंसर निकालना बिल्कुल ही सिंपल हो जाता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप इसकी जितनी प्रैक्टिस करते जाएंगे इस चैप्टर की, उतने आपको क्वेश्चन क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक प्रवासी पक्षी उत्तर की ओर 40 किलोमीटर उड़ता है। अब एक प्रवासी पक्षी है जो 40 किलोमीटर कहाँ उड़ रहा है? उत्तर की ओर। आइए बनाते हैं 40 किलोमीटर उत्तर, तो यहाँ पर हो जाएगा 40 किलोमीटर उत्तर। मान लीजिए यहाँ से चलना स्टार्ट किया, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर हम लिख देते हैं। फिर वह पूर्व की ओर मुड़ जाता है और 50 किलोमीटर उड़ता है। देखिए यहाँ से पूर्व की ओर मुड़ता है और कितना? 50 किलोमीटर उड़ता है। आगे बढ़ते हैं, फिर वह उत्तर की ओर मुड़ जाता है और 110 किलोमीटर उड़ता है। देखिए यहाँ से उत्तर की ओर मुड़ा और 110 किलोमीटर उड़ गया, तो मान लेते हैं ये हो गया कितना? 110 किलोमीटर। आगे देखिए, और अपनी बाईं ओर मुड़ता है और 50 किलोमीटर उड़ता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये दूरी कितनी है? 50, तो यहाँ से बाएं मुड़ेगा तो कितना चलेगा? 50, मतलब इन दोनों को आपको कैसा बनाना है? सेम। ये भी 50 है और ये भी कितना है? 50 किलोमीटर। क्लियर है? वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से अब कहाँ पर है? मतलब यहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया था, लास्ट पॉइंट यहाँ पर आ चुका है, तो हमें टोटल दूरी निकालना है फ्रेंड्स, कहाँ से कहाँ तक की? यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी हमें निकालना है। चलिए निकाल लेते हैं, बिल्कुल सिंपल है। देखिए यदि ये दोनों सेम हो गए, कौन कौन? 50 किलोमीटर और 50 किलोमीटर, तो देखिए 110 किलोमीटर यदि यहाँ पर है तो इतना इतना हिस्सा जो बचा हुआ है ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों? 110 किलोमीटर। समझ में आ रहा है फ्रेंड्स? क्लियर है? यदि इतना इतना हिस्सा 110 किलोमीटर का है तो इतना इतना हिस्सा भी कितना हो जाएगा दोस्तों? 110 किलोमीटर का। तो ये क्या बन जाएगा? आयत। परंतु देखिए हमें यहाँ पर आंसर हमारा 110 नहीं होगा, क्या होगा? आगे ऐड करना होगा 110। तो फ्रेंड्स यहाँ से लेके, या नाम दे देते हैं बी और ये होगा पॉइंट ए। ए से लेके पॉइंट बी तक की जो दूरी है वो 110 किलोमीटर है, परंतु हमसे स्टार्टिंग पॉइंट पूछा है तो स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ से कितनी दूरी पर और है? 40 किलोमीटर दूरी पर और है। तो यहाँ पर 110 में हमें 40 ऐड करना होगा, मतलब कितना हो जाएगा? 110 प्लस 40 इक्वल्स टू 150 किलोमीटर। 150 किलोमीटर और कहाँ पर? उत्तर की ओर, क्योंकि देखिए स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर है, यदि यहाँ से हम प्लस बनाएंगे तो ऊपर कौन सी दिशा है दोस्तों? देखिए नॉर्थ। तो 150 किलोमीटर उत्तर की ओर, option B is correct answer. समझ में आया फ्रेंड्स? क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, रोहिणी 10 किलोमीटर उत्तर की ओर चलती है। आइए बनाते हैं, यहाँ से मान लेते हैं इतना इतना हिस्सा कितना जाएगा, 10 किलोमीटर का, तथा दाएं ओर मुड़ती है और वह 10 किलोमीटर चलती है। यहाँ से राइट टर्न लिया और कितनी चली, 10 किलोमीटर अगेन, तथा फिर बाएं ओर मुड़ती है और 10 किलोमीटर चलती है। यहाँ से वापस लेफ्ट टर्न लिया और कितना चला, 10 किलोमीटर चल गई, तो हो गया 10 किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं, फिर वह दाएं ओर मुड़ती है और 10 किलोमीटर और चलती है। यहाँ से एक और राइट टर्न लेती है और कितना चलती है, 10 किलोमीटर। मतलब देखिए सभी दूरी सेम है, 10 10 10 10 वाली। क्या पूछा है देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमसे क्वेश्चन पूछा है वह अपने आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है और किलोमीटर में बताना है। देखिए स्टार्टिंग पॉइंट उसका ये हो गया, लास्ट पॉइंट उसका ये हो गया। अब ये वाली दूरी कैसे निकालना है, देखिए फ्रेंड्स ये जो है ये कैसा रहेगा, बिल्कुल ऐसा रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से डायग्राम बनेगा। अब ये पॉइंट ये पॉइंट एक दूसरे को टच करेंगे। अब यहाँ पर हमें निकालना है दोस्तों दूरी स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट की। देखिए कैसे निकालेंगे। इन पॉइंट को सबसे पहले मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी, इस पॉइंट का नाम दे देते हैं हम सी, इस पॉइंट का नाम दे देते हैं डी, और आखिरी वाला पॉइंट क्या हो जाएगा ई। देखिए फ्रेंड्स, यदि सी से लेकर डी तक की दूरी यदि 10 किलोमीटर है, तो यदि मैं यहां से एक लाइन और मानूं ऐसी और इस पॉइंट को क्या नाम दे देता हूं एफ, तो बी से लेकर एफ तक की दूरी ये भी कितनी हो जाएगी दोस्तों, 10 किलोमीटर। बोलिए क्लियर है। और उसी प्रकार से देखिए दोस्तों बी से लेकर सी तक की दूरी कितनी है, 10 किलोमीटर, तो उसी प्रकार से देखिए एफ से लेके और डी तक की दूरी वो भी कितनी हो जाएगी दोस्तों, 10 किलोमीटर। बोलिए क्लियर है। तो अब देखिए फ्रेंड्स टोटल ये हो क्या गया है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया है कुछ इस प्रकार से। देखिए ये वाला, ठीक है, इसको हमने यहाँ पर क्लियर कर दिया। तो देखिए 10 और 10 ये कितना हो गया टोटल 20, 10 और 10 ये भी कितना हो गया 20, और हमें स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर है, लास्ट पॉइंट यहाँ पर है, ये दूरी निकालना है तो 90 डिग्री सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी कर्ण, लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय। तो देखिए क्या करेंगे, ए से लेके ई तक की हमें दूरी निकालना है तो ए ई का वर्ग मतलब कर्ण का वर्ग बराबर लंब। अब देखिए लंब कितना हो गया 10 और 10 20 का वर्ग प्लस आधार कितना हो गया वह भी 20 का वर्ग, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी 10 है और यहाँ पर भी 10 है, ठीक है। तो ए ई का वर्ग बराबर 20 का स्क्वायर दोस्तों कितना 400, वापस 20 का स्क्वायर कितना 400, यहाँ से स्क्वायर हटाइए, यहाँ पर अंडर रूट लगा दीजिए, अंडर रूट 800। अब जब आप अंडर रूट 800 को सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका आंसर क्या जाएगा 20 अंडर रूट 2। क्लियर है, मतलब option C is correct answer. बीस रूट दो किलोमीटर यही होगी दूरी ए से लेकर ई तक की। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आया सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक हाइकर दक्षिण की ओर 2 किलोमीटर जाता है। देखिए यहां से दक्षिण की ओर कितना चला ये 2 किलोमीटर, ये हो गया हमारा starting point SP starting point. फिर वह पश्चिम की ओर मुड़ जाता है तथा आगे चार किलोमीटर और चलता है। अब यहाँ से पश्चिम की ओर गया कितना? चार किलोमीटर। आगे बढ़िए, फिर वह उत्तर की ओर मुड़ जाता है और पांच किलोमीटर चलता है। यहां से उत्तर की ओर कितना चला? पांच किलोमीटर। इसको मान लेते हैं ये पांच किलोमीटर है। फिर वह अपने दाहिने ओर मुड़ जाता है और आगे चार किलोमीटर चलता है। यहां से यहां तक कितना हो जाएगा? चार किलोमीटर। क्योंकि फ्रेंड्स हमें सामने दिख रहा है ये चार है तो इतना इतना में कितना है? चार। ठीक है, चलिए अब क्या पूछा हमसे, वही अपनी शुरुआती स्थिति के संबंध में अब वह कहाँ पर है, मतलब अपने स्टार्टिंग पॉइंट की तुलना में यहाँ पर ये जो लास्ट पॉइंट आया है ये कितनी दूरी पर है या कहाँ पर है। तो देखिए यदि इतना इतना चार किलोमीटर है तो ऊपर का भी चार किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स यदि पूरा पाँच किलोमीटर है, आइए इसको नाम दे देते हैं ए बी सी डी और ई, तो आपको क्या है क्लियर हो जाएगा समझने में, समझने में भी आसानी होगी और मुझे समझाने में भी आसानी होगी। देखिए फ्रेंड्स सी से लेके बी तक की दूरी यदि चार किलोमीटर है तो देखिए डी से लेके ई तक की भी दूरी कितनी हो जाएगी दोस्तों? चार किलोमीटर, जो कि सवाल में दिया हुआ था। अब यहाँ पर देखते हैं सी से लेके डी तक की जो दूरी है वह कितनी है? पांच किलोमीटर। तो उसी प्रकार से देखिए दोस्तों ई से लेके बी तक की भी दूरी कितनी हो जाएगी दोस्तों? पांच किलोमीटर। बोलिए क्लियर है? तो ई से लेके बी तक की दूरी कितनी हो जाएगी दोस्तों? पांच किलोमीटर। परंतु हमें सवाल में पूछा क्या है, उसने बोला स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट कितनी दूरी पर है और कहाँ पर है। देखिए स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ पर है, यहाँ पर। तो देखिए इस पूरे वाले हिस्से में मतलब ई से लेके बी तक में पांच किलोमीटर टोटल चला, उसमें से ए और बी की दूरी कितनी है? दो किलोमीटर। तो बचा हुआ हिस्सा दोस्तों कितना हो जाएगा? तीन किलोमीटर का। पांच में से नीचे दो चला तो ऊपर कितना बच जाएगा दोस्तों? सीधी सी बात है तीन किलोमीटर। तो ए से लेके ई तक की दूरी कितनी है? तीन किलोमीटर। और ई कहाँ पर है? उत्तर में। कहाँ से देखा है? ए से, क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है? ए पर। तो ए से यदि देखेंगे ई को तो कहाँ पर दिख रहा है? नॉर्थ में। और कितनी दूरी पर है? तीन किलोमीटर। तो तीन किलोमीटर उत्तर, मतलब option B is correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दो ग्रामीण महिलाएं एक ही बिंदु से निकलते हुए घर लौट रही हैं, मतलब एक ही बिंदु से स्टार्ट करेंगी यात्रा को। पहली महिला दक्षिण की ओर एक किलोमीटर तक चलती है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है तो आइए इसे बनाते हुए चलते हैं। पहला पॉइंट हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, पहली जानकारी, पहली महिला जो है वह दक्षिण की ओर एक किलोमीटर चलती है। आइए बनाते हैं। देखिए ये हमने बना लिया एक किलोमीटर, मान लीजिए यहां से चलना स्टार्ट किया दोनों ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या दिया है, फिर वह अपने दाएं ओर मुड़ जाती है और अपने घर तक पहुंचने के लिए या पहुंचने के आगे छह किलोमीटर चलती है। तो देखिए यहां से कितना चली वह छह किलोमीटर।
ठीक है, इसको मान लेते हैं ये कितना है, छह किलोमीटर है। इसी बीच दूसरी महिला पश्चिम की तरफ पांच किलोमीटर चलती है। अब देखिए स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर है एस पी। अब यहीं से दोनों ने चलना स्टार्ट किया। अब दूसरी महिला की बात चल रही है तो दूसरी महिला देखिए पश्चिम की ओर कितना चली दोस्तों, पांच किलोमीटर। तो मान लेते हैं ये कितना हो जाएगा दोस्तों, पांच किलोमीटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर वह उत्तर की तरफ मुड़ती है और चार किलोमीटर चलती है। यहां से उत्तर की ओर मुड़ी और कितना चली, चार किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं। फिर वह अपने बाएं ओर मुड़ जाती है और अपने घर तक पहुंचने के लिए आगे एक किलोमीटर तक चलती है। यहां से लेफ्ट टर्न लेती है और कितना चलती है, एक किलोमीटर। तो ये हो गया एक किलोमीटर। तो देखिए फ्रेंड्स, पहली महिला यहाँ पर आ गई, सेकंड फीमेल यहाँ पर आ गई। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, पहली महिला के घर के संबंध में दूसरी महिला का घर कहाँ है। ठीक है, और हमें दूरी भी बताना है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन से समझ में आ रहा है, तो दूरी और दिशा दोनों बताना है। देखिए फ्रेंड्स, यदि ए से लेके बी तक छह किलोमीटर है तो यहाँ पर यदि मैं एक लाइन को कनेक्ट करता हूँ यहाँ तक, तो ये ई से लेके इस पॉइंट का नाम दे देते हैं एफ, ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, छह किलोमीटर। क्यों? क्योंकि देखिए सी से लेके ओ तक की दूरी जो है वही डी से लेके दूरी एफ तक की है, तो ये भी कितनी हो जाएगी, पाँच किलोमीटर। तो पाँच किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, छः हो गया। तो जो दूरी ई से लेके एफ तक की है तो ई एफ बराबर किसके हो जाएगा दोस्तों, ए और बी के। ठीक है, और यदि ई एफ बराबर ए बी के है तो देखिए यहाँ से एफ से लेके जो ओ की दूरी है वह दूरी कौन सी होगी, जो कि सी से लेके डी तक की है, मतलब ये भी कितना है, चार किलोमीटर। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर चार किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, पाँच, तो टोटल एफ से लेके ए तक की यदि दूरी पाँच किलोमीटर है तो उसी प्रकार से ए से लेके बी तक की दूरी भी कितनी हो जाएगी दोस्तों, पाँच किलोमीटर। मतलब यहाँ पर हमने क्या बना दिया, पूरा आयत बना दिया, जो कि कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ई से लेके जो हम एफ तक आए तो ई से लेके एफ तक कितना हो गया, छः किलोमीटर हो गया। ए से लेके बी तक ये ई है, ये एफ है, ये बी है और ये ए है, और ए से लेके बी तक भी दोस्तों कितना है, छः किलोमीटर है। उसी प्रकार से देखिए फ्रेंड्स, एफ से लेके ए तक की जो दूरी है टोटल वह कितनी आ रही है, पाँच किलोमीटर। उसी प्रकार से ई से लेके बी तक की दूरी भी कितनी होगी, पाँच किलोमीटर। तो पहली महिला के संदर्भ में दूसरी महिला का जो घर है वह कितनी दूरी पर है, पाँच किलोमीटर पर है, और कहाँ पर है, उत्तर दिशा की ओर है, क्योंकि पहली महिला यहाँ पर आकर रुक गई थी और दूसरी महिला यहाँ पर आकर रुकी है और उनका घर यहाँ पर है। ठीक है, तो पहली महिला के घर के संदर्भ में दूसरी महिला का घर कितनी दूरी पर है, पाँच किलोमीटर पर है, और कहाँ पर है, उत्तर में। मतलब option A is correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, P तथा Q एक ही बिंदु से चलना आरंभ करते हैं और दोनों विपरीत दिशा में 35 किलोमीटर चलते हैं। अब P और Q जो है मान लीजिए इस पॉइंट से चलना स्टार्ट कर रहे हैं और विपरीत चल रहे हैं, मतलब एक यदि इस तरफ दिशा में जाएगा तो दूसरा इस दिशा में जाएगा। और कितना चल रहे हैं दोस्तों दोनों, 35-35 किलोमीटर। तो देखिए फ्रेंड्स, आइए इसको यहाँ पर दूसरा कलर ले लेते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा, 35 किलोमीटर, और यहाँ से लेके यहाँ तक भी कितना हो जाएगा, 35 किलोमीटर, क्योंकि दोनों विपरीत चल रहे हैं एक दूसरे के विपरीत डायरेक्शन में, और कितना चल रहे हैं, 35 किलोमीटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। P बाईं ओर मुड़कर 25 किलोमीटर चलता है। मान लीजिए यहाँ से P जो है वह बाईं ओर मुड़ रहा है और कितना चल रहा है, 25 किलोमीटर। तो ये हम मान लेते हैं ये कितना है, 25 किलोमीटर। और आगे देखते हैं Q जो है वह भी बाईं ओर मुड़कर 25 किलोमीटर चलता है। अब यहाँ से मान लेते हैं ये Q है, ये P है, तो ये क्या हो जाएगा Q, और ये भी कितना चल रहा है, 25 किलोमीटर, 25 किलोमीटर। ये कौन हो गया, Q। वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, किलोमीटर में बताना है। देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से दोनों ने चलना स्टार्ट किया, एक पूर्व की ओर चले गया मान लीजिए, एक पश्चिम की ओर चले गया, दोनों 35-35 किलोमीटर चले, दोनों ने लेफ्ट टर्न लिए और 25 किलोमीटर चले। ठीक है, अब यहाँ से फ्रेंड्स हमें बताना है कि P से लेके जो Q तक की दूरी है वह कितनी है। तो देखिए उसको निकालेंगे कैसे कि जो P से लेके Q तक की दूरी वह इस मिड पॉइंट से होकर जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से डायग्राम बनेगा यहाँ पर, और हमें P से लेके Q तक की डिस्टेंस को निकालना है। अब कैसे निकालेंगे इसे, बिल्कुल सिंपल है। देखिए यदि हम मान लेते हैं इस पॉइंट को A, इस पॉइंट को मान लेते हैं B, इस पॉइंट को मान लेते हैं C। अब देखिए यदि A से लेके P तक की दूरी 25 किलोमीटर है तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, AC के AC एक लाइन सेम ले लूंगा, इसको नाम दे देता हूं मैं D। तो C से लेके D तक की दूरी भी कितनी आएगी दोस्तों, 25 किलोमीटर। उसी प्रकार देखिए फ्रेंड्स, यदि A से लेके C तक की दूरी हम देखें टोटल, तो 35 और 35 कितना हो जाएगा दोस्तों, 70। तो उसी प्रकार से लेके P से लेके D तक की दूरी भी कितनी हो जाएगी दोस्तों, 70 किलोमीटर। A से लेके B तक 35, B से लेके C तक 35, 35 35 70, तो A से लेके C तक की टोटल दूरी कितनी होगी दोस्तों, 70 किलोमीटर। उसी प्रकार से P से लेके D तक की दूरी कितनी हो जाएगी दोस्तों, 70 किलोमीटर। अब देखिए हमारे पास ये बन गया राइट एंगल ट्रायंगल। बोलिए क्लियर है? देखिए यहाँ पर मैं आपको बना के दिखा देता हूँ हमने बनाया क्या है। कुछ इस प्रकार से हमने डायग्राम बना लिया है। देखिए यहाँ पर हमारा लंब जो है वो कितना हो जाएगा, 25 और 25 दोनों को ऐड कर दीजिए, 50 हो जाएगा। यहाँ पर ये Q है, ठीक है, यहाँ पर ये D है, बीच वाला पॉइंट को ऐड नहीं किया यहाँ पर, ठीक है। तो ये Q से लेकर D तक टोटल कितना हो गया, 50। उसी प्रकार देखिए फ्रेंड्स P से लेकर D तक, तो इस पॉइंट को मान लेते हैं P, P से लेकर D तक टोटल कितना हो गया दोस्तों, 70 किलोमीटर। और P से लेकर Q तक की दूरी तो हमें निकालना ही है, तो बस लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय। PQ का वर्ग बराबर लंब कितना है दोस्तों, 50 का वर्ग धन आधार कितना है दोस्तों, 70 का वर्ग। तो PQ का वर्ग बराबर क्या जाएगा दोस्तों, 50 का स्क्वायर मतलब कितना हो गया दोस्तों, 2500।
सत्तर का वर्ग मतलब कितना है दोस्तों, गुण पचास सौ, और दोनों को ऐड कर दीजिए। तो देखिए दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ पर अंडर रूट में वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों, सेवन फोर डबल जीरो। और जब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो पी क्यू की वैल्यू क्या जाएगी दोस्तों, दस अंडर रूट चौहत्तर किलोमीटर। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या होगा, option B, ten root seventy four, P से लेके क्यू तक की दूरी। इसे वायवीय दूरी भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे मैं आपको क्वेश्चन में बताऊंगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अपने घर से शुरू करते हुए समीरा कुछ मीटर पूर्व की ओर चली। अब देखिए यहाँ पर हमें पर्टिकुलर Distance नहीं दी है कि कितनी चली है, क्या बोला है, केवल कुछ मीटर पूर्व की ओर चली। आइए बना लेते हैं, कुछ मीटर पूर्व की ओर चली, मान लेते हैं इतनी चली। वहां से वह दाईं ओर मुड़ी तथा 100 मीटर चली। देखिए यहाँ से राइट हैंड साइड मुड़ी और कितना चली, 100 मीटर चली। आगे बढ़ते हैं, फिर बाईं ओर मुड़ी और 30 मीटर चली। यहां से लेफ्ट टर्न लिया और 30 मीटर चली। अंततः वह बाईं मुड़ी और 40 मीटर चलकर बाजार पहुंची। यहां से लेफ्ट टर्न लिया, 40 मीटर चली और कहां पहुंच गई, बाजार। देखिए घर उसका यहां पर था, यहां पर आ गया है बाजार। आगे बढ़ते हैं, यदि उसके घर तथा बाजार के बीच वायवीय दूरी 100 मीटर हो तो समीरा शुरू में अपने घर से पूर्व की ओर कितनी दूर चली थी। देखिए थोड़ा दोस्तों क्वेश्चन जो है वो ट्रिकी है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो बोला है वायवीय दूरी, तो वायवीय दूरी क्या होती है, देखिए ये वायवीय दूरी होती है ये वाली, कि घर से लेके और ये बाजार तक की, मतलब ये वाली जो दूरी होगी ये वायवीय दूरी कहलाएगी। ये कितनी दे रखी है, 100 मीटर दे रखी है। कितना दे रखी है, 100 मीटर। और हमें बताना है कि ये वाली जो Distance है, मतलब घर से और यहाँ पर ये जो पूर्व की तरफ आई थी, ये दूरी कितनी है टोटल। ठीक है, चलिए आइए इसे निकालते हैं। क्या करना होगा सबसे पहले, देखिए यदि इतना इतना हिस्सा, ये इसको नाम दे देते हैं, देखिए ए बी सी डी और ई। देखिए यदि सी और डी 30 मीटर के बराबर है तो यहाँ से अपन क्या करते हैं, एक लाइन ले लेते हैं बी से लेके एफ तक, और ये भी कितनी हो जाएगी, 30 मीटर की। बोलिए क्लियर है। सी से डी 30 मीटर है तो बी से एफ भी कितना होगा, 30 मीटर। उसी प्रकार से फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए यदि ये पूरा 100 है, 100 है, कौन सा, बी से लेके सी तक यदि दूरी कितनी है 100 मीटर, तो एफ से लेके और पूरा डी तक जो दूरी रहेगी वो भी कितनी रहेगी दोस्तों, 100 मीटर। परंतु देखिए डी से लेके ई तक कितनी दूरी है, 40, तो ऊपर कितनी हो जाएगी, 60 मीटर। क्लियर है। और एफ से लेके डी तक जो पूरी दूरी रहेगी वह कितनी रहेगी, 100 मीटर की रहेगी। देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ से हमें इतना इतना हिस्सा लेना है, कौन सा, त्रिभुज ए एफ और ई। कौन सा त्रिभुज लेना है दोस्तों, त्रिभुज ए एफ और ई। तो आइए यहाँ पर बना लेता हूं मैं, त्रिभुज ए एफ और ई कुछ इस प्रकार बनेगा, जिसमें यहाँ पर ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा, सामने वाला भुजा हो जाएगा कर्ण, जिसके हमें लंबाई दे रखी है कितनी, 100 मीटर, तो ये 100 है।
यहाँ पर लंब हमें कितना दिया है, तो देखिए यहाँ से लेके मतलब पॉइंट ई से लेके पॉइंट एफ तक की दूरी कितनी है, 60 मीटर, तो ये हो गया 60 मीटर। और यहाँ पर देखिए हमें क्या बोला है, ये इतना इतना हिस्सा 30 मीटर का है, तो बचा हुआ कितना होगा, तो मान लीजिए पूरा ही हमें निकालना है, तो पूरा ए से लेके एफ तक निकाल लेंगे और जो भी ए से लेके पूरी एफ तक की दूरी आएगी उसमें से 30 मीटर को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं ए से लेके एफ तक हमें निकालना है, ये पॉइंट हो गया ई। आइए लगाते हैं पाइथागोरस थ्योरम। तो ए ई का वर्ग मतलब कर्ण का वर्ग, तो 100 का वर्ग बराबर लंब कितना दिया है दोस्तों, 60 का वर्ग प्लस यहाँ पर ए और एफ हमें निकालना है, ए से लेके एफ तक हमें निकालना है, तो यहाँ पर लिख देते हैं डायरेक्ट ए एफ का वर्ग। अब ये 100 का वर्ग कितना हो गया दोस्तों, 10,000 माइनस ये 60 का वर्ग, छाई छाई छत्तीस मतलब 3600, इसको बराबर के उठा के इस तरफ लिया है तो किसका हो गया माइनस का, बराबर किसके हो जाएंगे ये ए एफ के वर्ग के, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए 10,000 और 3600 का यदि हम डिफरेंस लेंगे तो क्या जाएगा, चौंसठ सौ, सिक्स फोर डबल जीरो, उस पर लगा देते हैं रूट, तो बराबर किसके हो जाएगा ए और एफ के। अब यहाँ से स्क्वायर हटाया, यहाँ पर रूट लगा दिया। अब सिक्स फोर डबल जीरो दोस्तों रूट किसका होगा, 80 का, तो सीधी सीधी सी बात निकल आई कि 80 मीटर जो है वह दूरी किसकी आई है, ए और एफ की। 80 मीटर दूरी किसकी आई है, ए और एफ की, परंतु ये आंसर नहीं है 80 मीटर। क्यों? क्योंकि देखिए 80 मीटर ए से लेके पूरा एफ तक है, परंतु हमें ए से लेके एफ तक बोला है क्या, नहीं, हमसे सवाल में क्या बोला है कि समीरा शुरू में अपने घर से पूर्व की ओर कितना चली थी हमें वो बताना है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना चली है, तो पूरा 80 है, 80 में से हम इतना इतना भाग मतलब 30 मीटर का हटा देते हैं, तो बचा कुचा कितना बच गया दोस्तों, 50 मीटर। क्लियर है? तो यहाँ से ए से लेके एफ तक की जो दूरी है वह है 80, उसमें से हमें क्या चाहिए, ए से लेके बी तक की दूरी। तो ए बी कैसे निकालेंगे, तो 80 में से 30 को माइनस कर देते हैं, तो कितना जाएगा, 50 मीटर। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन बी। क्लियर है फ्रेंड्स, समझ में आया सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन नंबर 14, रिया अपने घर से 90 मीटर उत्तर की ओर चल दी। आइए बनाते हैं, रिया अपने घर से 90 मीटर उत्तर की ओर चली, मान लेते हैं कि ये 90 मीटर है, यहां पर उसका घर है। आगे क्या दिया है, तब दाईं ओर मुड़ी और 60 मीटर चलकर बाजार पहुंची। यहां से राइट हैंड साइड टर्न लिया, 60 मीटर चली और बाजार पहुंच गई। देखिए आगे क्या दिया है, तब वह बाईं ओर मुड़ी, बाजार से कुछ मीटर चलकर डाकघर पहुंची। अब देखिए यहां से उसने लेफ्ट टर्न लिया और कुछ देर चलकर जब रुकी तो कहां पहुंच गई, डाकघर।
अब यहाँ पर कुछ दूर दिया है या कुछ मीटर दिया है, परंतु यहाँ पर हमें डायरेक्ट हमें डिस्टेंस नहीं दी है, मतलब यही डिस्टेंस हमें निकालना है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। वहां से वह फिर बाईं ओर मुड़ी तथा 160 मीटर चलकर स्कूल पहुंची। अब यहाँ से उसने लेफ्ट टर्न लिया और 160 मीटर चली। अब देखिए इसको दो पार्ट बना लेते हैं। कैसे, यहाँ पर नीचे में 60 दिया है तो इतना इतना हिस्सा कितना हो जाएगा 60, और आगे और कितना चल रहे हैं 100, तो मान लेते हैं ये हो गया 100। तो देखिए टोटल यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक यदि हम देखें तो कितना है 160। और यहाँ पर यदि हम एक पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक का ये कितना हो जाएगा 60 मीटर, क्योंकि ये भी 60 है तो ये भी 60 है। और यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जो पूरा एरिया है यह कितना हो जाएगा 100 मीटर का। आगे क्या दिया है, यदि रिया के घर और स्कूल के बीच वायवीय दूरी 260 मीटर है। अब देखिए ये जो है रिया का स्कूल है। अब बोला क्या है कि जो डायरेक्ट डिस्टेंस है स्कूल की और घर की वो कितनी दे रखी है 260। मतलब देखिए ये वाली दूरी, ये वाली जो दूरी है ये कितनी दे रखी है 260, 260 मीटर। यदि ये 260 मीटर है तो क्या बोला है, देखिए बाजार तथा डाकघर के बीच की वायवीय दूरी क्या है या कितनी है। देखिए हमने आपको पहले बताया था बाजार और डाकघर के बीच की दूरी हमें दी नहीं है तो इसे ही निकालना है। आइए किसे निकालेंगे, देखिए सिंपल है बिल्कुल। यहाँ पर हम क्या करते हैं पॉइंट को नाम दे देते हैं, जैसे यहाँ घर वाले पॉइंट को ए दे देते हैं, फिर यहाँ से शुरू करते हैं बी, फिर सी, डी, ई और एफ। जितनी दूरी डी और सी की है दोस्तों उतनी ही दूरी ई और बी की होना चाहिए। बोलिए क्लियर है। यदि डी सी बराबर हो जाएगा किसके, ई बी के, तो हमारा आंसर ये जाएगा। जितनी दूरी ई बी की होगी उतनी दूरी डी सी की होगी, और हमें वही निकालना है डाकघर से लेकर बाजार की दूरी। ठीक है, दोनों में से कुछ भी निकाल सकते हैं। अब उसी प्रकार देखिए दोस्तों यहाँ पर बी से लेकर सी तक की जो दूरी है 60 मीटर, बी से लेकर सी तक की जो दूरी है 60 मीटर, वो बराबर किसके होगी, ई से लेकर डी तक की। इसी हिसाब से तो हमने फिर यहाँ पर ये लिखा है कि डी सी बराबर किसके होगा, ई बी के। अब यहाँ पर करना क्या होगा, हमें लेना होगा ट्रायंगल ए एफ और ई, या बोल सकते हैं ट्रायंगल ए ई और एफ। देखिए यहाँ पर हम त्रिभुज ले रहे हैं ए ई और एफ। अब त्रिभुज ए ई एफ में देखिए क्या हो रहा है, जो ए से लेके एफ तक की दूरी है, मतलब जो हाइपोटेनियस है, देखिए ये 90 डिग्री, इसके सामने क्या हो जाएगा हाइपोटेनियस, तो ए से लेके एफ तक की जो दूरी है वो दी है 260, तो यहाँ पर लिख देते हैं कर्ण का वर्ग मतलब 260 का वर्ग बराबर लंब कितना है तो वो हमें निकालना है, ए से लेके ई तक की जो है दूरी हमें निकालना है। जो भी ए से लेके ई तक की दूरी आएगी दोस्तों उसमें से हम क्या करेंगे, ए बी को माइनस कर देंगे, तो हमारे पास में ई से बी जो है दूरी आ जाएगी, और ई से जो बी की दूरी है वही दूरी हमारी क्या होगी, डी से लेके सी तक की, तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस फंडे को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ से हमें ए और ई निकालना है, तो हमने ये लिख दिया प्लस, अब यहाँ पर देखिए बेस कितना दिया हुआ है, तो टोटल कितना था 160, एफ से लेके डी तक कितना था टोटल 160, परंतु हमने यहाँ पर ट्रायंगल क्या लिया है ए, ई और एफ। तो एफ और ई के बीच की दूरी कितनी है 100 मीटर। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे 100 का स्क्वायर। तो कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। चलिए 260 का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, तो 26 का स्क्वायर जो होता है उसमें दो जीरो लगा देंगे। 26 का स्क्वायर कितना होता है 676, डबल जीरो लगा दीजिए। ए ई का वर्ग प्लस 100 का वर्ग कितना हो जाएगा, तो इसमें भी क्या कर दीजिए डबल जीरो लगा दीजिए, दस हजार हो गया। इस दस हजार को उठा के बराबर के इस तरफ ले आते हैं तो माइनस का हो जाएगा six seventy six double zero minus ten thousand बराबर किसके, ए ई के वर्ग के। अब यहाँ पर इसका डिफरेंस लेंगे तो क्या बचेगा दोस्तों, five seven six double zero बराबर किसके, ए ई के वर्ग के। अब इसको यहाँ से स्क्वायर हटाते हैं, रूट लगा लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, अंडर रूट में five seven six double zero बराबर किसके, ए ई के। तो देखिए पाँच सौ छिहत्तर किसका वर्ग होता है, फाइव सेवेंटी सिक्स आप सभी ने पढ़ा होगा, फाइव सेवेंटी सिक्स किसका वर्ग होता है दोस्तों, चौबीस का। तो यहाँ पर जीरो लगे हुए हैं दो, तो यहाँ पर जब बाहर निकलेंगे तो एक बार जीरो बाहर आ जाएगा, मतलब दो सौ चालीस बराबर किसके, ए ई के। तो ये दो सौ चालीस क्या है, मीटर है। दो सौ चालीस मीटर बराबर दूरी किसकी आई है दोस्तों, ए और ई की दूरी आई है। परंतु हमें ए और ई की दूरी चाहिए क्या, नहीं, हमें क्या चाहिए, बी से लेके ई तक की दूरी। तो वो कैसे निकालेंगे, तो देखिए ए ई में से आप क्या करिए, बी और ए हटा दीजिए या ए बी को माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो क्या जाएगा हमारे पास में, ई और बी। देखिए यहाँ पर थोड़ी सी जगह बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स अब क्या करेंगे हम, जो हमारे पास में ए और ई आया है उससे हम क्या करेंगे, ई और बी की दूरी निकालेंगे। तो ई बी निकालने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, हमें ए ई में से क्या माइनस करना होगा, ए बी को माइनस करना होगा। तो ई बी बराबर क्या जाएगा, देखिए ए ई कितना है दो सौ चालीस, दो सौ चालीस माइनस ए बी कितना है नाइन्टी, दो सौ चालीस में से नब्बे घटा दीजिए, क्या बच जाएगा, तो ई बी बराबर बचेगा वन फिफ्टी। क्लियर है, और यही होगा हमारा आंसर, क्योंकि ई बी बराबर किसके है, डी सी के। यदि ई से लेके बी तक की दूरी एक सौ पचास मीटर है तो डी से लेके सी तक की दूरी भी कितनी होगी दोस्तों, एक सौ पचास मीटर की। क्लियर है फ्रेंड्स सभी को? तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन सी। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा भी गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं एक लास्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या बोला है, एक किसान अपना खेत तैयार कर रहा है, वह गैरेज से अपना ट्रैक्टर निकालता है और पूर्व की ओर पाँच किलोमीटर ड्राइव करता है। चलिए यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको डायग्राम को बनाते हैं कि यहाँ से मान लीजिए ट्रैक्टर निकाला उसने और पाँच किलोमीटर कहाँ चला, पूर्व की ओर, पाँच किलोमीटर पूर्व की ओर चल गया। आगे बढ़ते हैं, क्या दिया है, वहां से दाएं मुड़ता है और छह किलोमीटर ड्राइव करता है, यहां से राइट टर्न लेता है और छह किलोमीटर ड्राइव करता है।
फिर आगे बढ़ते हैं, फिर वहां से दाएं मुड़ता है और आठ किलोमीटर ड्राइव करता है। अब यहाँ से आठ किलोमीटर ड्राइव करेगा, देखिए पाँच ऊपर है, मतलब यहाँ से हमें इसको आगे ले जाना होगा, तो ये कितना हो गया आठ किलोमीटर। फिर जब उसका ट्रैक्टर खराब हो जाता है तब वह दाएं मुड़ता है और दस किलोमीटर ड्राइव करता है। अब देखिए यहाँ से दस किलोमीटर ड्राइव करेगा तो देखिए इतना इतना कितना है छः, तो यहाँ से इसको और आगे ले जाना होगा, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों दस, तो दस किलोमीटर ड्राइव करता है। अब उसके वर्तमान स्थान और गैरेज के बीच सबसे कम दूरी क्या है। अब देखिए ये गैरेज यहाँ से मान लीजिए ट्रैक्टर निकाला था तो हमें निकालना क्या है, जो उसका वर्तमान स्थिति मतलब यहाँ पर है, तो यहाँ से लेके हमें गैरेज की दूरी निकालना है ये वाली। तो बिल्कुल सिंपल है, क्या करेंगे, पॉइंट को नाम दे देते हैं ए बी सी डी और ई। देखिए फ्रेंड्स जितनी दूरी डी और सी की है उतनी दूरी हमें यहाँ पर ऊपर बनाना होगी, तो हमें क्या मिल जाएगा राइट एंगल ट्रायंगल, और फिर हम लगा देंगे पाइथागोरस थ्योरम। देखिए क्या करते हैं, यहाँ से ए से एक लाइन लेते हैं जो कि यहाँ पर ई और डी के बीच में मिलेगी, तो इस पॉइंट का नाम दे देते हैं हम लोग एफ। क्लियर है फ्रेंड्स, यहाँ पर एफ नाम दे दिया। अब देखिए जो डी सी बराबर होगा वह किसके बराबर होगा, वह बराबर होगा एफ बी के। यदि डी सी आठ किलोमीटर है तो एफ बी भी कितना होगा आठ किलोमीटर, परंतु ए से लेके बी तक कितना है पांच किलोमीटर, तो बचा कितना तीन किलोमीटर आठ में से, तो तीन किलोमीटर किसकी दूरी हो जाएगी दोस्तों ए से लेके एफ तक की। तो ये तो हमारा आ गया बेस। ठीक है, चलिए अब यहां पर देखिए लंब की बात करते हैं परपेंडिकुलर की, तो यहां पर देखिए बीसी जो है वह छह किलोमीटर है और यहां पर एफ डी है वो भी कितना हो जाएगा छह किलोमीटर। बीसी बराबर किसके हो जाएगा एफ डी के, तो यदि ये छह है तो इतना इतना भी कितना हो जाएगा छह किलोमीटर हो जाएगा। ठीक है, अब टोटल कितना है देखो देखिए दोस्तों दस किलोमीटर है। अब टोटल यदि दस है, यहाँ से लेके यहाँ तक यदि दस किलोमीटर है और उसमें से हमारे पास में एफ और डी कितना आ गया छः किलोमीटर, तो बता दीजिए दोस्तों एफ और ई कितना बचा चार किलोमीटर। बस सिंपल है, यहाँ से परपेंडिकुलर आ गया, यहाँ से क्या आ गया बेस, अब क्या निकाल लेंगे हाइपोटेनियस। लगा दीजिए पाइथागोरस थ्योरम, ए ई का वर्ग बराबर लंब कितना है चार का वर्ग धन आधार कितना है तीन का वर्ग। क्लियर है, त्रिभुज कौन सा लिया है ए ई और एफ। ठीक है, याद रखेंगे त्रिभुज कौन सा लिया है ए ई और एफ। अब देखिए यहाँ पर 90 डिग्री सामने वाला कर्ण मतलब हाइपोटेनियस, तो ए ई का वर्ग बराबर चार का वर्ग धन तीन का वर्ग। यहाँ पर बहुत से लोग का आंसर आ चुका होगा ए ई बराबर, अब देखिए यहाँ पर डायरेक्ट सॉल्व करते हैं, चार चौक सोलह, तीन तिया नौ, सोलह और नौ दोस्तों कितना हो गया पच्चीस, तो अंडर रूट में क्या जाएगा ट्वेंटी फाइव, और अंडर रूट ट्वेंटी फाइव मतलब कितनी पाँच किलोमीटर। ठीक है, तो पाँच किलोमीटर दूरी किसकी होगी गैराज की और उसके अंतिम स्थिति की। तो option C is a correct answer. तो फ्रेंड्स यहाँ तक था हमारा चैप्टर डायरेक्शन। यदि दोस्तों मेरे द्वारा बताया गया आपको कंसेप्ट और क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बने रहिए मेरे साथ और जी हाँ दोस्तों प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।